Hello everyone, welcome back to my channel WISDOM ACADEMY. I hope इस वीडियो को देखने से पहले आप लोगों ने सिक्स क्लास की जो दोनों वीडियो है पार्ट वन एंड पार्ट टू दोनों की वो वीडियो देख ली होंगी और उसमें जो कॉन्सेप्ट था वो आपने समझ लिया होगा। डेफिनेटली तभी आप चैप्टर थ्री पर आए हो। बट जिसने भी वो चैप्टर नहीं देखे हैं पार्ट वन एंड टू, तो आप, मैं पहले उनसे रिक्वेस्ट करूँगी कि आप पहले वो दोनों वीडियो देख लो, तब आप पार्ट थ्री देखना, अदरवाइज आपको ना ये समझ में नहीं आएगा। क्योंकि इसमें चैप्टर में हम पढ़ रहे हैं पृथ्वी हमारा आवास, ठीक है, इस बुक का नाम ही है पृथ्वी। तो हम जिस पृथ्वी में रहते हैं तो हमें उसके बारे में सारी चीज़ें पता होनी चाहिए, राइट। तो ये जो सारे चैप्टर है ना, ये आपस में इंटर रिलेटेड है, मीन्स एक के ऊपर एक बेस बन रहा है। पहले हमने सोलर सिस्टम के बारे में पढ़ा, फिर नेक्स्ट चैप्टर में हमने पृथ्वी की देशांतर रेखा है, अक्षांश रेखा है, टाइम कैसे मेजर किया जाता है, शीत कटिबंध जो तापीय कटिबंध बांटे हुए होते हैं वो किस तरीके से होते हैं, वो सारी चीज़ें हमने डिस्कस करी, ठीक है। तो ये सारे चैप्टर आपस में इंटर रिलेटेड है। इस चैप्टर में हम पढ़ने वाले हैं पृथ्वी की गतियाँ, गतियाँ सॉरी पृथ्वी की गतियाँ, जो कि है पार्ट थ्री, ठीक है। और ये बहुत छोटा सा चैप्टर है, बहुत सिंपल सा चैप्टर है, बहुत ज़्यादा इसमें आपको ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि चैप्टर सेकंड में बहुत ज़्यादा दिमाग खर्च हो गया होगा क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा कॉन्सेप्ट था, ठीक है। ऐसी आगे आने वाला चैप्टर जो है चैप्टर फिफ्थ, उसमें भी बहुत कुछ है, बट ये, ये चैप्टर बहुत थोड़ा सा है, तो बहुत छोटी सी वीडियो होने वाली है और जल्दी से सारे कॉन्सेप्ट आपको इसमें समझ भी आ जाएंगे, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। जैसे कि हमारा चैप्टर का नाम है पृथ्वी की गतियाँ। तो पृथ्वी की गतियाँ कितने प्रकार की होती है, तो हमको दो प्रकार मेंशन करे हुए हैं, वो होता है घूर्णन और परिक्रमण, ठीक है। तो ये जो लास्ट चैप्टर जब हमने पढ़ा था उसमें भी मैंने डिस्कस करा था फर्स्ट चैप्टर में कि घूर्णन और परिक्रमण क्या होता है, तो बट वहाँ पे इतना ज़्यादा ब्रीफ में डिस्क्राइब नहीं करा था क्योंकि पता ही आगे आने वाला होता है। तो पहले हम पढ़ते हैं घूर्णन के बारे में। तो घूर्णन क्या होता है, ठीक है। तो देख, लेट सपोज कर लेते हैं ये हमारा सन है, ठीक है, ये हमारा सन है और हमारे सारे जो ग्रह हैं इसके आसपास चक्कर लगाते हैं, ठीक है, सारे ग्रह इसके आसपास चक्कर लगाते हैं। बट फिलहाल अभी हम सारे ग्रह के बारे में ना पढ़ के इस चैप्टर में सिर्फ पृथ्वी के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। तो पृथ्वी क्या होती है, पृथ्वी हमें पता है क्या होती है, तो पृथ्वी भी इसके पास चक्कर लगाती है। तो घूर्णन और परिक्रमण क्या होता है, ये है सन और ये जो पृथ्वी है ये इसके आसपास घूम रही है, ये आज यहाँ पर है, एक महीने बाद यहाँ पे हो जाएगी, एक महीने बाद यहाँ पे, इस तरीके से ये जो आसपास चक्कर लगा रही है ना सूरज के, ठीक है। ज़्यादा क्लियर इमेज के लिए सूरज को बीच में बिठा लेते हैं, ये रहे सूरज जी जो चमक रहे हैं, ठीक है। तो बीच में क्या है, ये हमारी पृथ्वी, ये बीच में सूरज है और इधर हमारी पृथ्वी है जो धीरे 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 यहाँ पर आएगी, ऐसे ऐसे करके चक्कर लगाएगी। मतलब ये जो सूर्य के आसपास अपना एक पूरा पथ बना करके दीर्घाकार पथ होता है इसका, दीर्घ वृत्ताकार, ठीक है। पृथ्वी का पथ कैसा होता है, ये भी क्वेश्चन dsssb में आया हुआ है, सो ये इंपॉर्टेंट है हमारे पेपर के पॉइंट ऑफ व्यू से, हो सकता है पेपर में आ भी जाए और ना भी आए। तो dsssb में क्वेश्चन आया था कि जो पृथ्वी का वो, जो चक्कर लगाती है सूर्य के आसपास उसका रास्ता कैसा है, तो ये कैसा रास्ता है, ये दीर्घ वृत्ता, वृत्ताकार है, दीर्घ वृत्ताकार रास्ता है। और ये जो चक्कर इसके आसपास लगा रही है ना, इसको बोलते हैं परिक्रमण। यही जो परिक्रमण वो घूम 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 के कर रही है, इसको क्या कहते हैं, परिक्रमण। यानी कि परिक्रमण क्या है, ये है हमारा सन, और इसके आसपास जो ये पृथ्वी चक्कर लगा रही है, ये जो पृथ्वी आसपास, इसके आसपास इसके आसपास घूम रही है, ये हमारा परिक्रमण होता है, ठीक है। सो आई होप आपको परिक्रमण समझ में आ गया होगा। अब आते हैं हमारे घूर्णन के ऊपर कि घूर्णन क्या होता है। तो घूर्णन क्या होता है, मैंने लास्ट में भी डिस्कस करा था। देखो, एक तो ये सन है, पृथ्वी इसके आसपास तो घूम ही रही है, बट ऐसा नहीं है कि पृथ्वी अपनी जगह पर स्थिर है, मीन्स अपनी जगह पर सिर्फ इस स्पीड से घूमे जा रही है, स्पीड से घूमे जा रही है, नहीं, पृथ्वी ऐसा तो घूम ही रही है, ये सन के आसपास पृथ्वी ऐसे तो घूम ही रही है, बट पृथ्वी खुद घूम घूम करके घूम रही है, खुद घूम करके, ठीक है। जैसे कि ये अब दोबारा से बनाती हूँ, ये हमारा सन है, ठीक है, इसके आसपास वो घूम रही है, तो ये खुद भी घूम रही है, वो ऐसे करके खुद भी घूम रही है, पूरा चक्कर गोल लगा करके, ऐसे करके, ऐसे करके, ऐसे करके, ऐसे करके, ऐसे करके पृथ्वी घूम रही है। तो पृथ्वी जो अपने अक्ष पर ही खड़े रह करके घूमती है ना, वो होता है घूर्णन। जो पृथ्वी अपने अक्ष पर रह करके, जो अपने अक्ष पर रह करके करती है, उसको हम बोलते हैं घूर्णन, ठीक है। तो परिक्रमण क्या होता है, जब पृथ्वी सूरज के आसपास घूमती है, और घूर्णन क्या होता है, जब वो अपने अक्ष पर ही घूमती है। इसका एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है, मैं आपको यहाँ करवा नहीं सकती। जैसे कि मान लो आप खड़े हो, आप बीच में चेयर रख दो, तो चेयर को मान लो वो सन है, तो आप चेयर के आसपास चक्कर लगाओ, चेयर के आसपास चक्कर लगा रहे हो तो वो क्या है, परिक्रमण। लेकिन आप नॉर्मल चक्कर नहीं लगा रहे, आप उसमें भी घूम घूम करके चक्कर लगा रहे हो, तो वो जो आप घूम रहे हो अपनी जगह पर, अपने अक्ष पर खड़े होकर के, वो है घूर्णन। और जब आप पूरी चेयर के आसपास जो चक्कर काट रहे हो वो है परिक्रमण, ठीक है। तो आई होप आपको ये दोनों गतियां समझ में आ गई होंगी। फिर आता है इसके बाद परिदीप्त वृत्त, सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। वैसे ये क्वेश्चन जो है ना यूपीएससी में आया था, अभी मुझे नहीं पता कि अगर और किसी एग्जाम में आ रखा हो, बट ये यूपीएससी का क्वेश्चन है। सो आई थॉट कि वो NCERT में से क्वेश्चन बनाते तो हो सकता है क्वेश्चन हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो, इसलिए मैंने यहाँ पे इसको लिखा है। प्रदीप्त वृत्त क्या होता है, सर्कल और इल्यूमिनेशन क्या होता है। तो देखो ये, ये रहा, यहाँ पे इसका चित्र बना हुआ है। ये क्या होता है कि मान लो ये पृथ्वी है, ठीक है, पृथ्वी में इस साइड तो हो रही है दिन, ठीक है, इस साइड तो पृथ्वी की हो रहा है दिन और इस साइड हो रही है पृथ्वी के रात, ठीक है। तो ये एक ऐसा व्रत होता है जो पूरा पूरा फिफ्टी फिफ्टी परसेंट भाग दिखाता है, फिफ्टी परसेंट ये, फिफ्टी परसेंट ये। तो ये क्या है, फिफ्टी परसेंट पर दिन और फिफ्टी परसेंट पर रात। तो इस तरीके का व्रत जो प्रदीप, प्रदीप्त होता है ना, इस तरीके का व्रत जो हमें दिखता है, इसको हम प्रदीप्ति व्रत बोलते हैं। तो प्रदीप्ति व्रत की खासियत क्या होती है कि आधा तरफ तो पूरी रात हो रही होती है और आधी तरफ दिन, मीन्स फिफ्टी फिफ्टी परसेंट भाग में इसको हम बांट करके दिखाते हैं कि आधा तरफ रात और आधी तरफ दिन, ठीक है। इसको बोला जाता है सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन या प्रदीप्ति व्रत हिंदी में। और ये दिन, दिन व रात को विभाजित करने वाला व्रत होता है। दिन व रात को विभाजित कैसे करेगा, ये सर्कल है, इस साइड हो गया हमारा दिन, इस साइड हो गया हमारा रात, तो देखो इसने डिवाइड कर दिया पूरा पूरा। तो जो व्रत भी दिन और रात को डिवाइड करता है उसको हम प्रदीप्त व्रत कहते हैं या सर्कल ऑफ इल्यूमिनेशन कहते हैं, ठीक है। फिर इसके बाद है ये थोड़ा सा सर्कल, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मीन्स इसमें ना डेटें हैं याद करने वाली, बहुत सारी डेटें।
अभी हम ये जो पढ़ने वाले हैं, हम अपनी इंडिया को लेकर के करने वाले हैं, ठीक है। ये जो देखो पृथ्वी में तो पूरी पृथ्वी है, जो पृथ्वी है इसमें तो पूरे देश ही बने हुए हैं ना। यहाँ पे इस तरीके का करके कुछ इंडिया है, यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया है, यहाँ पे इस तरीके का अफ्रीका आएगा, यहाँ पे एक अलग महाद्वीप है। तो ये नहीं, अभी ये जो आप कॉन्सेप्ट पढ़ने वाले हो ना, ये हम इंडिया को ध्यान में रख करके पढ़ने वाले हैं। क्यों भाई, हम इंडिया में रहते हैं तो ऑब्वियसली इंडिया का ही पढ़ेंगे ना। जब हम इंडिया में रह रहे हैं तो हम इंडिया के बारे में पढ़ेंगे। तो ये इसमें आपको जब भी पढ़ रहे हो तो आपको क्या चीज़ें ध्यान रखनी है, आपको इंडिया ध्यान रखना है दिमाग में, ठीक है। तो अब देखो ये है हमारा सन, ये बीचों बीच में देखो आपको क्या दिखाई दे रहा है, ये है हमारा सन, और ये हर तरफ रोशनी दे रहा है। ऑब्वियसली सन तो है, ये हर तरफ रोशनी देगा, ऐसे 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 ऐसे, ये हर तरफ रोशनी दे रहा है, ठीक है। अभी क्या हो रही है, शरद ऋतु चल रही है, मीन शीत ऋतु चल रही है इंडिया में, ठंड हो रही है ना यहाँ पे, जनवरी फरवरी मार्च, मार्च को रहने देते हैं फिर भी क्योंकि वो शरद ऋतु में आ जाता है। अभी हम मान करके चल रहे हैं यहाँ पे दिसंबर जनवरी फरवरी का महीना है, जो कि बहुत ज़्यादा गर्मी वाला है, ठीक है। तो गर्मी वाला, सॉरी ठंड वाला है, ठंड वाला। तो हमारा जो इंडिया है, जैसे हमारी जो पृथ्वी है, हम कहीं इस साइड में रहते हैं तो हम मोस्ट ऑफ द ऊपर इधर की तरफ पड़ते हैं। तो हम कहाँ पे रह रहे हैं, उत्तरी गोलार्ध में, ठीक है। थोड़ी सी चीज़ ध्यान रखना, उत्तरी गोलार्ध में। और गोलार्ध आई होप आपको लास्ट वीडियो से क्लियर हो गया होगा कि गोलार्ध क्या होते हैं। ऊपर वाला उत्तरी गोलार्ध, नीचे वाला दक्षिणी गोलार्ध। तो हम कहाँ रहते हैं, उत्तरी गोलार्ध में। तो देखो उत्तरी गोलार्ध में अभी क्या स्थिति हो रही है, जो इंडिया की है वो इंडिया की स्थिति क्या हो रही है। देखो ये रही हमारी पृथ्वी, ठीक है, ये है हमारी पृथ्वी। तो इस टाइम पे ना हमने अगर इस तरीके से बांटे पृथ्वी को, अभी हम इस तरीके से बांट रहे हैं, बीच से डिवाइड कर रहे हैं, और हम इस साइड पड़ता है, हम इस साइड पे आते हैं ना, तो देखो इस टाइम पे क्या है, सूर्य का प्रकाश है, क्योंकि सूर्य अभी इस टाइम पे यहाँ पर है, पृथ्वी हमारी सूर्य के आसपास चक्कर लगाती है ना, राइट। देखो हमारी पृथ्वी जो है सूर्य के आसपास चक्कर लगाती है, ऐसे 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 चक्कर लगा रही है। तो यहाँ पर जो पृथ्वी की स्थिति होती है कहाँ पे होती है, सूरज के सूरज के राइट साइड में होती है। ये जो 22 दिसंबर जनवरी का टाइम होता है ना, यहाँ पे ये जो अर्थ की स्थिति होती है क्या होती है, सूरज के राइट में होती है। तो सूरज के राइट में तो हम ऐसे पृथ्वी को अगर टू पार्ट में डिवाइड करें तो यहाँ पर जो पार्ट होते हैं ना, यहाँ पर यहाँ के लोगों को बहुत ज़्यादा प्रकाश मिलता है, यहाँ सीधा सीधा प्रकाश यहाँ पे पड़ रहा है, तो यहाँ के लोगों को मिलती है बहुत ज़्यादा गर्मी, मतलब इन एरिया में हो रही होती है बहुत ज़्यादा गर्मी, ठीक है। और यहाँ पे देखो इंडिया पड़ता है यहाँ पे, तो यहाँ पर सूर्य का प्रकाश उस हद तक आ नहीं पा रहा, तो इंडिया में यहाँ पर पे क्या चल रही होती है, शीत ऋतु, ठीक है, क्या चल रही होती है, शीत ऋतु। अभी यहाँ पे जो मैंने दिन लिखे हुए हैं 22 दिसंबर, 21 मार्च, 21 जून, ये भी मैं आपको बताऊंगी अभी क्या है। तो यहाँ पर क्या चल रही होती है, बहुत ज़्यादा ठंड होती है, और यहाँ पर इंडिया में इंडिया में चल रही होती है शीत ऋतु। यहाँ पे तो गर्मी होगी, बट हम इंडिया के पर्सपेक्टिव से पढ़ रहे हैं तो यहाँ पे होगी ठंड, ठीक है। फिर आगे बढ़ते हैं, जैसे जैसे आगे बढ़ने लगते हैं इस साइड में आ जाते हैं, ये मार्च अप्रैल मई का महीना होता है। मीन्स हम यहाँ से क्या मानते हैं कि 22 दिसंबर से जो है यहाँ पे सूरज की किरणें आनी कम हो जाती हैं, यहाँ पे मानते हैं कि सूरज की किरणें पहुँचनी चालू हो जाती हैं, यहाँ से शरद ऋतु स्टार्ट हो जाती है। जो हमारा इक्कीस मई मार्च का टाइम होता है ना, यहाँ से ठंड गर्मी आनी स्टार्ट हो जाती है, शरद ऋतु आनी स्टार्ट हो जाती है, और यहाँ पे बाईस दिसंबर से ठंड आनी स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। सो ये था इन डेट्स का मतलब। अब क्या है, अब देखो दिसंबर के बाद जनवरी फरवरी मार्च, तो मार्च में आकर के अर्थ की सिचुएशन कहाँ जाती है, अर्थ आ जाती है यहाँ पे, ठीक है, अर्थ आ जाती है यहाँ पे।
तो अब सीधे अर्थ का प्रकाश, जो सूर्य का प्रकाश है वो यहाँ वाले लोगों को मिल रहा है। तो अगर हम इस तरीके से डिवाइड करें, चाहे आप इस तरीके से करो, तो ये वाला जो पार्ट है यहाँ पे ये ज़्यादा गर्मी रहेगी, है ना, ये यहाँ पे ज़्यादा गर्म रहेगा बाकायदा इनके। फिर भी यहाँ तरीके से थोड़ा थोड़ा प्रकाश पहुँचने लगता है, तो यहाँ पे क्या आ जाती है, शरद ऋतु, स्प्रिंग का मौसम जो होता है ना वो आ जाती है। फिर इसके बाद जो है सूरज उत्तरायण की तरफ कर लेता है, कि मतलब गर्मी, मतलब गर्मी की तरफ बढ़ जाता है। तो ग्रीष्म ऋतु कहाँ से मानते हैं, इक्कीस जून, इक्कीस जून सबसे बड़ा दिन माना जाता है। तो देखो यहाँ पे गर्मी का रीज़न सबसे ज़्यादा क्या होता है, सन है यहाँ पे और पृथ्वी इसके ठीक पश्चिम में आ जाती है, और यहाँ पे दबा के देखो कितनी ज़्यादा गर्मी लग रही है, कितना ज़्यादा सूर्य का प्रकाश पड़ रहा है, तो सीधा चमकता है प्रकाश यहाँ पे, ठीक है। और हम तो वैसे भी उत्तरी गोलार्ध में रहते हैं, और उत्तरी गोलार्ध में आपने पढ़ा था जो विषुवत रेखा और कर्क रेखा के बीच में देश आते हैं उनके ऊपर वर्ष में एक बार सिर पर ठीक प्रकाश रहता है। सर पर ठीक प्रकाश रहने का मतलब है कि बहुत ज़्यादा ठंड, बहुत ज़्यादा गर्मी वहाँ पर पड़ती है, क्योंकि सूरज बहुत ज़्यादा चमकता है, सूरज डायरेक्ट वहाँ पे चमकता है तो बहुत ज़्यादा गर्मी रहती है। तो बस यही बात है कि यहाँ पर हमारे इस टाइम पर हमें बहुत गर्मी सहनी पड़ती है। मई, जून, जुलाई, अगस्त, ये बहुत ज़्यादा टाइम होता है जहाँ पे इंडिया को बहुत ज़्यादा गर्मी रहती है, ठीक है। तो आपको भी पता है दिल्ली की गर्मी और सर्दी दोनों ही कितनी ज़्यादा फेमस है। तो ये एरिया रहता है, सूर्य का प्रकाश यहाँ पर आता है तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा गर्मी पड़नी स्टार्ट हो जाती है, ठीक है। ये इक्कीस जून। और इसके बाद लास्ट में जब थोड़े महीने बढ़ने के बाद सितंबर, अक्टूबर, नवंबर में यहाँ पर पड़ता है प्रकाश, ठीक है। ये मान लो सूरज है, इधर मान लेते हैं सूरज है और यहाँ पे प्रकाश पड़ रहे हैं, तो इस तरीके से आप बांटोगे तो यहाँ पे थोड़ा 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 रहता है, तो मतलब सीधे सूरज का प्रकाश आ भी रहा है बट थोड़ा सा ऊपर से आता है तो थोड़ा गर्मी ठंडी का मौसम रहता है। इस तरीके से ये जो सर्कल है वो चलता रहता है। शीत शीत ऋतु, शरद ऋतु, फिर ग्रीष्म ऋतु, फिर वसंत ऋतु, फिर ये सेम सर्दी में करना, ऐसे। तो इस जो है इस तरीके से चक्कर पूरा करती है। यानी पृथ्वी को एक परिक्रमण करने में कितना टाइम लगता है, तो ये आपको पता है परिक्रमण करने में लगते हैं पृथ्वी को तीन सौ पैंसठ दिन, ठीक है, तीन सौ पैंसठ दिन छः घंटे। और अगर आपसे घूर्णन की बात करी जाए तो घूर्णन को करने में लगते हैं चौबीस घंटे। चौबीस घंटे की वजह से ही तो दिन और रात होते हैं, है ना, चौबीस घंटे घूर्णन की वजह से। जैसे क्वेश्चन ये आता है इंपॉर्टेंट कि दिन और रात किसकी वजह से होते हैं, तो आपका आंसर होना चाहिए घूर्णन। घूर्णन की वजह से ही पृथ्वी पर दिन और रात बनते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। हाँ, अब ये क्या है, उत्तर अयनांत बोलते हैं इसको, दक्षिण अयनांत बोलते हैं, मतलब समर सोलसाइट और विंटर सोलसाइट। ये सोलसाइट क्या होते हैं, मीन्स जब यहाँ पे सबसे बड़ा दिन होता है और सबसे छोटा दिन होता है, ठीक है, सबसे बड़ा दिन और सबसे छोटा दिन। अब ये चीज़ें ना उल्टी लेकर के चलो, जैसे कि मान लो ये है गोलार्ध, अगर यहाँ पे बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ रही है ना तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा ठंड पड़ रही होगी, ठीक है, क्योंकि सूर्य का प्रकाश यहीं पर सारा बरस रहा है, यहाँ तक तो पहुँच ही नहीं पा रहा, तो यहाँ पे क्या हो रहा होगा, ठंड, और यहाँ पे गर्मी। और इसका उल्टा ले लो, अगर यहाँ पे ठंड पड़ रही है ना, यहाँ पे हो रही होगी गर्मी, ठीक है, यहाँ पे हो रही होगी गर्मी, क्योंकि सूर्य का प्रकाश सीधा सीधा यहीं पर आएगा। तो जो चीज़ उत्तरी गोलार्ध में होगी ना, दक्षिण में उससे बिल्कुल अपोजिट होगी, ठीक है, सेम चीज़ें होंगी लेकिन बिल्कुल अपोजिट, डेटें वही रहेंगी, काम पीरियड सब वही रहेगा लेकिन बिल्कुल अपोजिट होगा। वहाँ ठंड तो गर्मी, गर्मी तो ठंड, यहाँ शरद ऋतु तो वहाँ ग्रीष्म, शरद ऋतु तो वहाँ स्प्रिंग, यहाँ पे शरद ऋतु मतलब स्प्रिंग सॉरी सेम होता है, तो वहाँ पे वो जो वसंत ऋतु होगी, ठीक है। तो सेम नाम ये दिया गया है। तो ये उत्तर अयनांत क्या होता है, समर सोल्टाइट की समर में 21 जून जो है सबसे बड़ा दिन होता है, ठीक है। 21 जून का दिन सबसे बड़ा दिन होता है, मतलब कर्क रेखा पर, कर्क रेखा पर। तो कर्क रेखा देखो अभी कल ये डिस्कस करा था, ये है हमारी ये विषुवत रेखा, ये मकर, ये कर्क रेखा है, सॉरी ये कर्क रेखा है, ये मकर रेखा है, ये दक्षिणी वृत्त रेखा है और ये उत्तरी अक्षांश, उत्तरी रेखा है, ठीक है, उत्तरी वृत्त रेखा है। तो ये कर्क रेखा पर 21 जून सबसे बड़ा दिन होता है, ठीक है, 21 जून, क्योंकि सीधा सूरज यहाँ पे चमक रहा होता है इस टाइम पे एरिया पे। तो ये जो इनके बीच का ये जो एरिया रहता है ना, तो कर्क रेखा पर सबसे बड़ा दिन होता है इक्कीस जून, ठीक है, यहाँ पे। और जब सन यहाँ पर है, सन तो यहाँ पे पहुँच ही नहीं पा रहा, ठीक है, सन यहाँ पे तो पहुँच ही नहीं पा रहा, तो ठंड पड़ ही नहीं रही, तो यानी मकर रेखा पर उसके अपोजिट क्या होता है, सबसे छोटा दिन, ठीक है, उत्तरी गोलार्ध में, उत्तर दक्षिणी गोलार्ध में, ये रहा उत्तरी गोलार्ध में अगर यहाँ पे सबसे बड़ा दिन है तो यहाँ पे दक्षिणी गोलार्ध में सबसे छोटा दिन होगा, ठीक है। तो यही बता रहा है इसमें 21 जून को कर्क रेखा पर सबसे बड़ा दिन होता है और दक्षिणी गोलार्ध में इसका अपोजिट यानी कि दक्षिणी गोलार्ध में सबसे छोटा दिन होगा, ठीक है। इसको हम समर सोलसाइट बोलते हैं। और दक्षिण अयनांत यानी विंटर सोलसाइट हमारा क्या है कि 22 दिसंबर हमारा सबसे छोटा रहता है, ठीक है। यहाँ पे ये वाला जो है, अगर हम यहाँ पे ना पे यहाँ पे हम रहते हैं तो 22 दिसंबर हमारे लिए सबसे छोटा होता है, तो वही दक्षिणी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन हो जाता है, ठीक है। ये, ये मकर रेखा पर होता है। तो बस ये इसमें इतना ही था। बस एक इंपॉर्टेंट हेडिंग और है, एक होता है विषुव। तो ये मान लो टर्मिनोलॉजी आ सकती है कि विषुव क्या होता है, है ना, विषुव। तो विषुव क्या होता है, इक्विनेंस। इक्विनेंस का मतलब क्या होता है कि ये पृथ्वी की एक ऐसी स्टेज होती है जहाँ पे पृथ्वी पर दिन और रात बराबर होते हैं, क्योंकि सूरज देखो, सूरज मान लो यहाँ से चलता है, ठीक है, तो एक बार वो यहाँ पर चमका, ठीक है, तो यहाँ पे क्या होगा, जहाँ पर सूर्य का प्रकाश सीधा पड़ेगा वहाँ पे दिन और रात बराबर रहेंगे। फिर ये ऊपर गया, ऊपर जाता है, फिर ये वापस आता है। तो ये क्या होता है, ये एक स्थिति जो है ना एक साल में दो बार आती है कि देखो कैसे बताती हूँ, ये है पृथ्वी, ठीक है, अब सूरज है वो यहाँ से जा रहा है, ठीक है, तो वो यहाँ से होकर के गया, फिर जब वो वापस आएगा तो वो यहाँ से होकर के गया। तो ये वर्ष में दो बार स्थिति होती है कि वो जो हमारा सन है वो सीधे चमकता है। तो यहाँ पे क्या होता है, इस स्थिति में युक्स में, विषुव में या इक्विन्स में पृथ्वी की दिन रात बराबर होता है, मतलब पृथ्वी के दिन और रात बराबर होते हैं। अभी क्या है, जैसे सर्दियों में रात ज़्यादा लंबी होती है, दिन छोटे होते हैं। गर्मियों में क्या है, दिन बहुत लंबे होते हैं, रात बहुत ज़्यादा छोटी होती है, क्योंकि सूर्योदय बहुत जल्दी हो जाता है और डूबता देर से है गर्मियों में। और सर्दियों में क्या होता है, सूरज निकलता बहुत देर से है और जाता भी बहुत जल्दी है। तो ये क्या है, दिन और रात बराबर नहीं हो पाते, लंबा छोटा रहता है। लेकिन पूरे वर्ष में दो दिन ऐसे होते हैं जब वो हमारे बराबर रहते हैं। तो वो कौन से दिन है, इक्कीस मार्च और तेईस दिसंबर। ये हमें याद रखने बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जब हम लोग शरद ऋतु में प्रवेश करते हैं यानी कि 21 मार्च को हमारा दिन और रात बराबर रहेगा, और जब हम शीत ऋतु में जा रहे होते हैं तो 23 मार्च यानी इस दिन 23 दिसंबर, 23 दिसंबर को शीत ऋतु में हम प्रवेश करते हैं तो हमारे दिन और रात बराबर होते हैं इस दिन, ठीक है। विषुव रेखा पर सीधा सीधा चमकता है, विषुवत रेखा पर इस टाइम पे क्या है, ये जो विषुवत रेखा यहाँ पर सीधा सीधा चमकता है, प्रकाश पूरा सर पर होता है पूरा का पूरा। तो विषुवत रेखा पर दो बार चमकता है, कब, इक्कीस मार्च और तेईस दिसंबर को। और विषुव क्या होता है, इसमें पृथ्वी का दिन और रात बराबर रहता है, पृथ्वी के जो दिन और रात है उनके दोनों की टाइमिंग बराबर रहती है, ठीक है। इसके बाद है चैप्टर फिफ्थ, क्योंकि चैप्टर फोर में इतना ज़्यादा थर्ड, इसको यहाँ से आप कंप्लीट कर सकते हो, ठीक है। आई होप आपको ये जो सारी चीज़ें इसमें समझ में आई होंगी।